Hello friends, welcome my YouTube channel. दोस्तों, आप सभी का हमारे अपने चैनल में स्वागत है। दोस्तों, हो चुकी है प्यारी प्यारी सुबह की शुरुआत। यहाँ पर हमारी चाय बन रही है और इधर हमने बनाया है आज सोया और आलू, मतलब सोया का साग बनाया है। तो साग हमारे घर पर ही लगा था, तो मैंने एकदम फ्रेश साग आई थी और धुल के बना लिया है। साग इनको बहुत ज़्यादा पसंद है हस्बैंड जी को, तो मुझे भी अच्छा लगता है। बहुत दिनों से बनाया भी नहीं था, मतलब खाया नहीं था। बहुत दिनों से सोच रही थी कि साग बना लूँ, तो आज मैंने बना ही लिया। उसके बाद यहाँ पर चाय भी बन गई थी, पराठा सेकने लगी हूँ और पराठा में थोड़ा टाइम लग जाता है, बाकी काम फटाफट से हो जाते हैं। और पराठा और दोस्तों पराठा में थोड़ा सा टाइम लग जाता है और जल्दी जल्दी से सुबह के काम निपटाने पड़ते हैं। और यहाँ पर मैं बना लेती हूँ पराठा। तो दोस्तों यहाँ पर पराठा मैंने बना लिए थे और देखिए साग भी तैयार हो चुका है। बहुत अच्छा लगता है लोहे की कढ़ाई में साग बनाओ तो खाने में बहुत टेस्टी लगता है और कुछ मतलब डलता भी नहीं है, ज़्यादा कुछ नहीं डालती हूँ। पराठा भी बन गए हैं, लंच भी इनका पैक हो गया है। तो इसके बाद डायरेक्ट आप सभी को मैं शाम में मिलती हूँ। तो ये शाम का टाइम है। तो दोस्तों यहाँ पर सब्ज़ी आई थी, उसी को मैंने धुल के मतलब रख लिया है। सब्ज़ी को मैं धुल के ही रखती हूँ। और यहाँ पर मेरी जो डलिया है आलू वाली वो टूट गई थी, क्योंकि आलू का वज़न होता है, डलिया को मैंने उठा लिया था तो इसीलिए टूट गई थी। यहाँ पर दोस्तों ये लहसुन वाला मैंने नमक बनाया है, बहुत अच्छा चटपटा नमक है, चटपटा सा। और इधर मैं बना रही हूँ चटनी। तो चटनी मैं डेली के डेली बनाती हूँ, या तो सुबह में बनाती हूँ, शाम में। चटनी इनको बहुत ज़्यादा पसंद है और ये चटनी ना हो तो खाना नहीं, मतलब हस्बैंड जी को खाना नहीं अच्छा लगता है बिना चटनी के, तो इसलिए कंटिन्यू चटनी ज़रूर बनती है। और यहाँ पर मैंने चटपटी सी और इसमें खटाई जो आमचूर पाउडर होता है वो डाल दिया थोड़ा सा, लहसुन हरी मिर्च, बहुत अच्छी चटनी है चटपटी सी। उसके बाद यहाँ पर मैंने दाल फ्राई की तैयारी कर ली है। टमाटर, हरी मिर्च है, प्याज है, लहसुन है और दाल जो है वो बन चुकी है। तो दाल बनाने के बाद दाल फ्राई, इन्होंने कहा कि दाल फ्राई कर लो, तो यहाँ पर।
बहुत टेस्टी दाल फ्राई बनी थी, बहुत टेस्टी। कभी कभी ऐसा होता है मैं प्याज के ही कर लेती हूँ और कभी कभी सारी चीज़ें डाल के करती हूँ तो बहुत अच्छी लगती है। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। जो दोस्त हमारे चैनल पे न्यू आते हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक न्यू ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, बाय।